दोस्तों आज हर गली मोहले में क्रिकेट का क्रेज देखने को मिलता है और आज हर कोई अपने फेवरिट क्रिकेटर को सपोर्ट करता हुआ नजर आता है लेकिन दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे ही क्रिकेटर्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी लाइफ में काफी ज्यादा स्ट्रगल किया है लेकिन आज वो इंडिया के जाने बाने क्रिकेटर कहे जाते हैं दोस्तों विनोध कामली सचन के बच्पन के दोस्त है तो वहीं विनोध कामली मुंबई के एक चॉल में रहा करते थे जिसमें उनके साथ 18 लोग रहा करते थे दूसरी और उनके पिता एक मेकानिक का काम किया करते थे लेकिन इंडिया क्रिकेट टीम में आने के बाद उनकी लाइफ पूरी तरह से चेंज हो गई और आज ये इंडिया के जाने माने क्रिकेटर है उमेश यादव आज भले ही इंडिया के जाने माने क्रिकेटर हो लेकिन उमेश यादव पहले टेनिस बॉल टूनमेंट में ही खेला करते थे उनका सपना था कि वो अपने पिता को एक घर दे लाएं और उनका ये सपना क्रिकेट टीम में आने के बाद ही पूरा हुआ और आज ये इंडिया के फास्ट बॉलर कहे जाते हैं नमबर तीन पर है हरभजन सिंग जाने माने क्रिकेटर रह चुके हरभजन सिंग को शुरुआत में क्रिकेट टीम से निकाल दिया गया था और उस समय उन्होंने ड्राइवर की नौकरी करने की ठान ली थी लेकिन छे महीने बाद उनकी किस्मत चमकी और उनको इंडियन क्रिकेट टीम के लिए सिलेक्ट कर लिया गया नमबर दो पर हैं रमेश पवार दोस्तों रमेश पवार एक ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने 34 वन डे और इंडिया के लिए 32 मैच खेले हैं लेकिन बचपन में ही इनके माता पिता का देहांध हो गया था जिसके बाद इनका पालन पोशन इनकी बहन ने किया और जब ये इंडियन क्रिकेट टीम के लिए सिलेक्ट हुए तब इनकी बहन की आँखों में आसु आ गय थे और नमबर वन पर हैं वीरेंद्र सहवाग दोस्तों भले ही आज वीरेंद्र सहवाग इंडिया के जाने माने क्रिकेटर हों लेकिन वीरेंद्र सहवाग पचास लोगों की जॉइंट फामिली में रहा करते थे तो वहीं इनके पापा गेहूं का वियापार किया करते थे दूसरी और वीरेंद्र 84 किलोमीटर का सफर तैकर के क्रिकेट की प्राक्टिस किया करते थे और सचिन तिंदुल कर इनके आइडल थे और आगे चलकर सहवाग ने सचिन के साथ कई माच खेले और आज ये इंडिया के पहले ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने दो ट्रिपल सेंचुरी बनाई है तो दोस्तों इन सभी क्रिकेटर्स में से आपका फेवरिट क्रिकेटर कौन है आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं साथ ही ऐसी ही और इंट्रेस्टिंग विडियोस देखने के लिए आप हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले